Bank of India के new mobile banking application को कैसे Activate और इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, bank of India new mobile banking application B O I mobile को लॉन्च कर दिया है और अपना old mobile banking application को Play Store और App Store से हटा दिया है। चलिए आपको दिखाते हैं इसको कैसे Activate करते हैं। Bank of India के new mobile banking को ओपन करेंगे और इसे अलाउ कर देंगे और यहाँ से लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेंगे, टर्म्स एंड कंडीशन को रीड कर लेंगे और नीचे बॉक्स पे टिक करेंगे, एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और इससे एक्सेप्ट कर लेंगे और यहाँ से अपना सिम सेलेक्ट कर लेंगे। आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक वन टाइम पासवर्ड आ जाएगा और उसे ऑटो डिटेक्ट कर लेगा। वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आ जाएगा एडिशनल ऑथेंटिकेशन रिक्वायर्ड। अगर यहाँ पे इस बॉक्स को आप टिक करते हैं, I want view only right, इसको अगर आप टिक करते हैं तो आप केवल mobile banking की सर्विसेज को आप देख सकते हैं, आप कोई ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएंगे। आपको डेबिट कार्ड से या फिर अपने पर्सनल डिटेल्स से ऑथेंटिकेट करना होगा। अगर आपको यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स दे रहा है तो पर्सनल डिटेल अपने आधार कार्ड, पैन कार्ड और डेट ऑफ बर्थ इंटर करके ऑथेंटिकेट कर लें। अगर आप में डेबिट कार्ड शो हो रहा है तो आप अपने डेबिट कार्ड से ऑथेंटिकेट करेंगे। इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे अपने डेबिट कार्ड का डिटेल्स इंटर कर लेंगे। यहाँ पे अपने डेबिट कार्ड का कार्ड नंबर, एक्सपायरी डेट और यहाँ पे अपने कार्ड का पिन इंटर करेंगे और वेरीफाई कार्ड डिटेल्स पे क्लिक कर लेंगे। वेरीफाई कार्ड डिटेल्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आ जाएगा कंग्रेचुलेशंस, वेरिफिकेशन कंप्लीटेड। आपका वेरिफिकेशन जो है सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया है। सेट एम पिन, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से एक एम पिन सेट कर लेंगे फोर डिजिट का और इसे प्रोसीड करेंगे और एम पिन को एक बार री इंटर करेंगे और सेट एम पिन पे क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे आ जाएगा a new M PIN is generated successfully. अब आपका न्यू एम पिन जो है सक्सेसफुली जनरेट हो गया है और इसे ओके कर लेंगे। अगर आप टच आईडी को इनेबल करना चाहते हैं तो एस इनेबल पर क्लिक करेंगे या फिर आप इसे नो भी कर सकते हैं। नोटिफिकेशन सेंटर अगर आप इसको रीड करना चाहते हैं तो इसे आप रीड कर सकते हैं या फिर आप इसे स्किप भी कर सकते हैं।
यहाँ पे एम पिन इंटर करेंगे। यहाँ पे आ जाएगा मैनेज एडिशनल ऑथेंटिकेशन, फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस के लिए एक एडिशनल फैक्टर को सेट कर लेंगे। जब आप IB internet banking password, M PIN या फिर बायोमेट्रिक का इस्तेमाल करके लॉगिन करेंगे और कोई ट्रांजैक्शन करेंगे या फिर कोई सेटिंग को चेंज करेंगे तो सिक्योरिटी रीजन से एक आपको एडिशनल फैक्टर देना होगा जो आपको एक्स्ट्रा लेयर ऑफ सिक्योरिटी प्रदान करेगा। यहाँ से चूज कर लेंगे। आप डेबिट कार्ड पिन देना चाहेंगे या फिर मोबाइल ओटीपी, यहाँ से चूज कर लेंगे। अगर आपको डेबिट कार्ड पिन देना है तो डेबिट कार्ड का पिन को सेलेक्ट करेंगे, या फिर अगर आप मोबाइल ओटीपी देना चाहते हैं तो मोबाइल ओटीपी को सेलेक्ट करेंगे और सेव चेंजेस पे क्लिक कर लेंगे। इस सेटिंग को आप कभी भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आ जाएगा सिक्योरिटी प्रीफरेंस सेट सक्सेसफुली और इसे ओके कर लेंगे। अब आप mobile banking में लॉगिन हो गए हैं, आप इसे स्किप कर लेंगे। अपने अकाउंट्स का बैलेंस चेक करने के लिए tap here to view hide balance पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपका अकाउंट का बैलेंस शो हो जाएगा। अपने कार्ड्स का डिटेल्स चेक करने के लिए माई कार्ड्स में जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपका कार्ड शो हो जाएगा, इस पर टैप करेंगे। यहाँ से आप अपने कार्ड्स का लिमिट सेट कर सकते हैं, अपने कार्ड को हॉट लिस्ट कर सकते हैं, परमानेंटली ब्लॉक कर सकते हैं, अपने कार्ड का पिन चेंज कर सकते हैं, कार्ड को रिप्लेस कर सकते हैं और आपको सीवीवी अपने, अपने डेबिट कार्ड का सीवीवी चेक करने के लिए यहाँ पे टैप करेंगे और यहाँ पे आपके कार्ड का सीवीवी शो हो जाएगा। रिसेंट ट्रांजैक्शंस में आपको कुछ ट्रांजैक्शंस देखने को मिल जाएगा। एम पासबुक से आप अपने अकाउंट्स का स्टेटमेंट डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से आप अपने अकाउंट्स को सेलेक्ट कर लेंगे, saving account, current account, loan account, FD, RD account का आप स्टेटमेंट को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से आप स्टेटमेंट पीरियड यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। क्विक एक्शंस में आ जाएंगे। बैंक ट्रांसफ़र, बैंक ट्रांसफ़र से आप अपने बेनिफिशरी को सेलेक्ट करके फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आप अपने old mobile banking में जो भी बेनिफिशरी को ऐड किए रहेंगे इसमें शो हो जाएगा, आप उसे सेलेक्ट करके फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं। सेल्फ ट्रांसफ़र से आप अपने करेंट अकाउंट, पीपीएफ अकाउंट या फिर आरडी अकाउंट में सेल्फ ट्रांसफ़र कर सकते हैं। बिल एंड रिचार्ज से आप अलग-अलग बिल पेमेंट कर सकते हैं और मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं। गवर्नमेंट पेमेंट से आप अपने पीपीएफ अकाउंट या फिर एनपीएस अकाउंट में फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं। माई फिक्स डिपॉजिट से एफडी अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इसको स्क्रॉल करेंगे ऊपर, ऊपर यहाँ पे पे दिया हुआ है, सेव दिया हुआ है, बरो और इन्वेस्ट दिया हुआ है। पे से आप पेमेंट सर्विस का इस्तेमाल कर सकते हैं। सेव से आप डिपॉजिट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, F D R D account open कर सकते हैं। बरो से आप लोन सर्विसेज का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ से आप गोल्ड लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इन्वेस्ट से इन्वेस्टमेंट सर्विस का इस्तेमाल कर सकते हैं। म्यूचुअल फंड में एसआईपी कर सकते हैं। इंश्योरेंस से आप अलग अलग इंश्योरेंस पॉलिसी ले सकते हैं। आईपीओ में अप्लाई कर सकते हैं। पीपीएफ अकाउंट ओपन कर सकते हैं। एनपीएस अकाउंट ओपन कर सकते हैं। एसएसवाई अकाउंट आप ओपन कर सकते हैं। सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। चलिए इसको हम बैक कर लेते हैं। ऊपर जाएंगे, प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपका कस्टमर आईडी शो हो जाएगा। My account से यहाँ पे आपका प्राइमरी अकाउंट नंबर शो हो जाएगा। Manage profile, account and payment से आप अपना पर्सनल और अकाउंट डिटेल्स चेक कर सकते हैं। सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी, यहाँ से आप टच आईडी और फेस आईडी को यहाँ से आप इनेबल कर सकते हैं। एम पिन चेंज कर सकते हैं। मैनेज एडिशनल ऑथोराइजेशन, यहाँ से आप इसको मैनेज कर सकते हैं। मैनेज ट्रांजैक्शन राइट से यहाँ से आप इसे इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। नीचे जाएंगे और यहाँ पे साइन आउट इस पर क्लिक करेंगे और सिंपली mobile banking से साइन आउट हो जाएंगे। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, कमेंट करिए एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.